वैसे तो आपने कई तरह के कई बार और हज़ारों बार पुलाव खाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके लेकर आई हूँ हरियाली पुलाव पुलाव रेसिपी, जो कि बिना Garlic और लहसुन के। तो I am sure आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर 300 ग्राम चावल लेंगे और इसे अच्छी तरह से वॉश कर कर आधे घंटे के लिए पानी में सोख करके रख देंगे। और इसे अच्छी तरह से वॉश ज़रूर करिएगा, क्योंकि अगर ये अच्छी तरह से वॉश नहीं होगा तो खाने में मज़ा नहीं आएगा। फिर हम यहाँ पर हरियाली पुलाव बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे मूली के पत्ते और इसे भी अच्छी तरह से वॉश कर पानी में उबाल लेंगे और फिर इसे ठंडा पानी में डिप करके रख देंगे ताकि ये पूरी हरी हरी तरह हो, नहीं तो ये काला पड़ जाता है अगर आप पानी में इसे डिप करके नहीं रखोगे तो। और फिर हम इसे एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर अभी हमें आलू और गोभी की ज़रूरत नहीं है तो हम इसे साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हम इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे जो कि है, तो हमने यहाँ पर मूली के पत्ते को उबाल लिया है और फिर इसे ठंडे पानी में सोख करके रख दिया है। अब हम इसे एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो इसे हम मिक्सर जार में ऐड करेंगे और साथ में ही हम ऐड करेंगे धनिया का पत्ता और हरी मिर्च। अगर आपको हरी मिर्च ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कीजिएगा और अगर आपको कम तो आप कम भी ऐड कर सकते हैं। फिर इसे एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं और फिर यहाँ पर हम आलू लेंगे और आलू को फोक की हेल्प से बीच में कट कर लेंगे ताकि इसका रस अंदर तक जा सके। ये हरियाली पुलाव एक ऐसी रेसिपी है जिसे आप वेस्ट कर कर फेंक देते हैं, तो आप एक बार इसे ट्राई करिएगा मूली के पत्तों के साथ बनाने वाले पुलाव को, जो कि बहुत ही मज़ेदार भी है और हमारे सेहत के लिए अच्छा भी है। तो चलिए आगे का तैयारी कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर एक कुकर लेंगे और कुकर को मीडियम हाई मीडियम फ्लेम पर गर्म करेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल के साथ हम ऐड करेंगे जीरा, हरी मिर्च और अदरक। जब ये हल्का सा सौते हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हरी और बड़ी इलायची और इसी के साथ हम ऐड करेंगे काजू और किशमिश। इसे भी हल्का सा फ्राई होने देंगे और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे फोक से फोक किया हुआ आलू और गोभी और इसे हल्का सा सौते करेंगे।
इसे ओवर कुक मत करिएगा, नहीं तो ये ज़्यादा गल जाएगा, क्योंकि हम पुलाव को कुकर में बना रहे हैं। जब भी आपको कुछ अलग खाने का मन करे तो ये अच्छा ऑप्शन है, आप इसे एक बार अपने घर पर ट्राई ज़रूर करिएगा। अब एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिसा हुआ पेस्ट। तो हम इसमें पिसा हुआ पेस्ट ऐड कर लेते हैं। देखिए पेस्ट कितना हरा हरा है। इसे भी हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे या फिर जब तक ये पानी पूरा सोख ना ले तब तक हम इसे कुक करेंगे। तो लीजिए पानी पूरी अच्छी तरह से सोख कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सोख किया हुआ चावल। तो हम इसमें चावल को ऐड कर लेते हैं और सारे पानी को निथार कर बाहर निकाल दिए हैं। इसमें पानी नहीं ऐड करिएगा, सिर्फ चावल को ही हम इसमें ऐड करेंगे। और इसे हल्के हाथों से चलाएंगे ताकि चावल का दाना टूटे ना। और यहाँ पर भी फ्लेम को हमेशा मीडियम में ही रखिएगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। अगर आप बासमती चावल यूज कर रहे हैं तो आधा कप पानी ऐड करिएगा और अगर आप नॉर्मल चावल यूज कर रहे हैं तो उसी कप से, जिस कप से आप चावल लिए थे उसी कप से डेढ़ कप पानी इसमें ऐड करिएगा। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पुलाव मसाला। साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच घी और टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट और एक चम्मच घी। घी से पुलाव में अच्छा फ्लेवर आएगा और साथ में ही चावल बहुत खिला खिला भी बनेगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे खुशबू के लिए गुलाब जल। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप ऐड करिएगा, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे नींबू और इसे एक सीटी आने तक लीड को बंद कर एक सीटी आने तक ही कुक करेंगे। सिर्फ आप इसमें एक ही सीटी आने दीजिएगा, दूसरा सीटी मत आने दीजिएगा। एक सीटी हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे पूरी अच्छी तरह से ठंडी होने देंगे।
ये पूरी तरह से ठंडी हो चुका है। अब हम लीड को बाहर कर लेते हैं। तो देखिए पुलाव कितना अच्छा और खुशबूदार बना है। हम इसे उलट पलट कर लेते हैं। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए। और इसे गार्निशिंग करेंगे कट्टा कट्टा हुआ नींबू और ये मूली के पत्ते का बना हुआ है, तो साथ में ही हम मूली भी ऐड करेंगे गार्निशिंग के लिए। और इसे गार्निशिंग कर देंगे हरे धनिया के पत्तों से। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म हरियाली पुलाव और आपके लिए। अगर आप इसकी इंग्रेडिएंट्स को देखना चाहते हैं तो वो ये हैं। तो हमने इसे बहुत ही प्यार से बनाया है, तो इसे प्यार से टेस्ट भी करना बनता है ना। तो चलिए इसे टेस्ट कर कर बताते हैं कि ये कैसा बना है। ये बहुत ही यम्मी बना है। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। हो सकता है आपको ये देखने में अच्छा ना हो लग रहा हो, लेकिन ये खाने में बहुत ही अच्छा है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और नहीं अच्छी लगी है तो इसे डिसलाइक भी ज़रूर करें और हमें कमेंट कर कर बताएं कि आपने इसे डिसलाइक क्यों किया। और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले चैनल पर। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you and take care and NAMASKAR।